Hello everyone, welcome to GK Acer. आज का टॉपिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप कोई भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो अभी आगे जुलाई में और जुलाई के बाद बहुत सारे एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, तो वहाँ पे मेन जो पोर्शन होता है वो होता है Current Affairs, है ना। तो Current Affairs बहुत इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम के लिए और ये वीडियो जो है हम इसमें top 400 Current Affairs को डिस्कस करेंगे पास्ट 4 मंथ्स के। तो पूरे वीडियो को आप एंड तक देख लीजिए। हम वीडियो को जितना फास्ट करेंगे उतना बेटर है, क्योंकि 400 क्वेश्चन वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगी। हम जल्दी जल्दी सारे क्वेश्चंस को कर, कवर करने की कोशिश करेंगे। तो आप अगर आपको अगर ज़्यादा फास्ट लगे वीडियो तो थोड़ा स्लो कर लीजिएगा, ठीक है। तो जस्ट ये एक रिवीजन वीडियो है ताकि आप जितने भी Current Affairs हैं उनको क्विक, अगर आप कोई भी एग्ज़ाम के लिए जा रहे हैं तो रिवाइज़ कर सकें। और अगर आपको इसी का पर्टिकुलर मंथली वीडियोस चाहिए, मैं आपको उसका लिंक दे दूँगी, तो वहाँ से आप जाके देख सकते हैं सारे मंथ्स वाइज, है ना, जनवरी से लेके सारे monthly current affairs आपको मिल जाएंगे और साथ ही में वीकली Current Affairs का भी लिंक मैं आपको दे दूँगी, तो दोनों ही आपको इस चैनल पे मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए बिना देर के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Who won the ICC Women T20 World Cup? तो ICC Women T20 World Cup किसने जीता है? ये जीता है ऑस्ट्रेलिया ने। तो देखिए ये हुआ कहाँ पे था। सबसे पहले तो Women T20 World Cup host किया गया था इन साउथ अफ्रीका। जीती कौन है? ऑस्ट्रेलिया। सेकंड कौन आई है? रनर अप जिसे कहते हैं हम, ये है साउथ अफ्रीका। और सेकंड रनर अप यानी कि थर्ड पोजीशन पे रही है न्यूजीलैंड। तो आपको तीनों ही याद रखने हैं, क्योंकि आजकल के एग्जाम्स में विनर नहीं पूछा जाता आपसे, आपसे रनर अप पूछा जाता है, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, who became the principal director of PIB? तो पीआईबी के प्रिंसिपल डायरेक्टर बन गए हैं Rajesh Malhotra. Next, who has been sworn as the president of Nigeria? तो नाइजीरिया के प्रेसिडेंट बन गए हैं Bola Tinubu. Next, who has taken charge as vice chief of army staff? तो vice chief of army staff ये बन गए हैं कौन? Suchindra Kumar. Next, exhibition on international year of millets organised in, तो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट, तो 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट का दर्जा दिया गया है, इसीलिए ये एग्जीबिशन एक करवाई गई। तो ये कहाँ पे करवाई गई आपको बताना है। तो ये करवाई गई है गोवा में। ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से याद रखिएगा। बात करते हैं गोवा की, तो गोवा का कैपिटल है पणजी। गोवा की लार्जेस्ट सिटी जो है वो है वास्को डिगामा। यहाँ के सीएम है प्रमोद सावंत और गवर्नर हैं Sreedharan Pillai. Next, Asia's largest helicopter factory open in, तो एशिया की लार्जेस्ट हेलीकॉप्टर फैक्ट्री जो है ये ओपन करी गई है in Tumakuru, Karnataka. Next, Shini Maitri is a exercise between India and, तो इंडिया और किसके बीच की ये मिलिट्री एक्सरसाइज है शिनी मैत्री? तो ये है इंडिया और जापान के बीच की। इसके अलावा एक और जॉइंट आर्मी एक्सरसाइज होता है बिटवीन इंडिया एंड जापान जिसका नाम है धर्मा गार्जियन। दोनों आपको अच्छे से याद रखना है। Next, according to director general of civil aviation, which airline has emerged as largest foreign airline? तो लार्जेस्ट फॉरेन एयरलाइन का दर्जा दिया गया है किसे? एमिरेट्स को। Next, who has been elected as new president of Vietnam? तो वियतनाम के न्यू प्रेसिडेंट बन गए हैं वो Van Thuong. Next, world world wildlife day is proclaimed on, तो वाइल्ड लाइफ डे जो है ये कब होता है? ये होता है ऑन मार्च थर्ड को। तो इसका थीम था इस ईयर में partnership with wildlife conservation. तो आपको थीम्स अच्छे से याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, India's installed first bamboo barrier in, तो इंडिया का पहला बैम्बू बैरियर ये कहाँ पे लगाया गया है? तो ये लगाया गया है महाराष्ट्र में। Important question. Next, first ever women premier league begins in, तो वुमेन आईपीएल स्टार्ट किया गया था 2023 में, तो ये कहाँ पे करा गया है आपको ये बताना है। इजी क्वेश्चन, ये मुंबई में स्टार्ट किया गया है। Next, international women's day is celebrated on, तो इंटरनेशनल वुमेन डे जो है सेलिब्रेट किया जाता है मार्च एट को। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके लिए। साथ में इसका जो थीम था इस बार का ये था एम्ब्रेस इक्विटी। थीम को आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, who took charge as the new controller general of accounts, very important question. Controller general of accounts बन गए हैं हमारे एस एस दुबे। ये क्वेश्चन डेफिनेटली एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। Next, who wrote the book Indian struggle for independence Gandhian era, तो ये जो बुक है ये लिखी गई है by P Jothimani. Next, Savlon India named whom as their women first world's first hand ambassador, sorry ये वर्ल्ड फर्स्ट हैंड एम्बेसडर बनाया गया है किसे? तो ये बनाया गया है सचिन तेंदुलकर को। Next, Fringex 23 is a military exercise between India and, तो फ्रिंजेक्स 23 जो है ये एक मिलिट्री एक्सरसाइज है बिटवीन इंडिया एंड, तो देखिए नाम में ही आपको समझ में आ रहा है यहाँ पे एफ आर यानी कि क्या है ये, ये फ्रांस है, ठीक है, एफ आर आई है ना, तो फ्रांस और इंडिया, तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रांस। तो बात करते हैं फ्रांस की, कैपिटल है पेरिस, प्रेसिडेंट है यहाँ के इमैनुअल मैक्रॉन और पीएम है यहाँ की Elisabeth Borne. Next, who has won the professional photographer of the year award, तो professional photographer of year of the award दिया गया है शशि कुमार रामचंद्रन को। Next, who won the lifetime achievement award at national photography awards, तो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है शिप्रा दास को। Next, who has been sworn as thirteenth C M of Meghalaya, तो मेघालय के थर्टींथ सी एम बन गए हैं कॉनराड सांगमा। तो मेघालय का कैपिटल क्या है? ये है शिलोंग। तो देखिए, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करिएगा और अगर आपको ऐसे ही कंटेंट चाहिए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको ऐसे बहुत सारे कंटेंट आगे मिलते रहेंगे। और आपको अगर कोई भी वीडियो यानी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए, मैं डेफिनेटली वीडियो को अपलोड करूँगी, ठीक है। तो देखिए अगला question, India Indian army installed tallest iconic national flag in, तो इंडिया इंडियन आर्मी जो है इन्होंने टॉलेस्ट आइकॉनिक नेशनल फ्लैग लगाया है कहाँ पे? तो टॉलेस्ट फ्लैग ये लहराया गया है इन जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर के डोडा डिस्ट्रिक्ट में इसे इंस्टॉल किया गया है। नेक्स्ट देखिए, बुमचू फेस्टिवल सेलिब्रेटेड इन, तो बुमचू फेस्टिवल जो है ये सेलिब्रेट किया जाता है in Sikkim. Next, who is the PM of Australia? तो ऑस्ट्रेलिया के पीएम कौन है? तो ये हैं एंथनी अल्बनीस, ठीक है। तो ये जो थे वो इंडिया के दौरे पे आए हुए थे, तो इसलिए आपके लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। Next, Yaoshang festival celebrated in, तो योशांग फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है मणिपुर में। तो मणिपुर की ये होली है, ठीक है, तो इसे हम होली को ही योशांग कहते हैं मणिपुर में। Next, who is the PM of Japan? तो जापान के जो पीएम हैं ये हैं Kishida Fumio. Next, who has won bronze medal at ISSF shotgun world cup 2023? तो आईएसएसएफ में ब्रॉन्ज मेडल किसने जीता है? तो ये जीता है पृथ्वीराज तोंडमान ने, ठीक है। तो ये आईएसएसएफ का फुल फॉर्म क्या है? इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन। इसका हेडक्वार्टर है म्यूनिक जर्मनी में। इसको फाउंड किया गया था इन 1907, ठीक है। और आफ्टर 2022 आईएसएसएफ ने इंडिया, रशिया और बेलारूस को इससे हटा दिया है, क्योंकि यूक्रेन और रशिया का जो वॉर हो रहा था उसकी वजह से रशिया को इसमें से हटाया गया था। Next, which IIT has discovered a new antibacterial molecule that could fight against drug resistant infections? तो ये किस आईआईटी ने बनवाया है? तो ये बनाया है आईआईटी रुड़की ने। Next, PM Modi has inaugurated world's longest railway platform in, तो वर्ल्ड का जो लॉन्गेस्ट प्लेटफॉर्म है ये बनाया गया है कर्नाटका में। तो कर्नाटका के हुबली धारवाड़ में इसे बनाया गया है और ये 1507 मीटर लॉन्ग है। Next, Nitin Gadkari inaugurated first methanol run buses in, तो नितिन गडकरी ने इनॉग्रेट किया अपना फर्स्ट मेथनॉल रन बसेस कहाँ पे? तो ये किया गया है कर्नाटका में ही। तो कर्नाटका में कहाँ? बेंगलुरु में इसे करा गया है। तो बात करते हैं कर्नाटका की। सीएम है बासवराज बोम्मई, अभी चेंज हो गए हैं, ये उस टाइम की बात थी। अब कौन हो गए हैं बताइए, आप अगर जानते हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए, आगे इसका आंसर आपको मिल जाएगा, ठीक है। कैपिटल है बेंगलुरु और गवर्नर हैं थावर चंद गहलोत। नेक्स्ट, SOFIA is a instrument developed by, तो सोफिया एक इंस्ट्रूमेंट है, इसे किसने डेवलप किया है? तो इसे नासा ने डेवलप किया है। इसका फुल फॉर्म है stratospheric observatory for infrared astronomy. तो इसका काम क्या है? ये करता है measure ratio of main to heavy oxygen in mesosphere and lower mesosphere. Next very important question, Attukal Pongal is a festival celebrated in, तो अटूकल पोंगल है ये, ठीक है, पोंगल नहीं है। पोंगल कहाँ का है? तमिलनाडु का है, इवन आंध्र प्रदेश का है, बट अटूकल पोंगल जो है ये सेलिब्रेट किया जाता है in Kerala. Next, world consumer rights day is observed on, तो कंज्यूमर राइट्स डे ऑब्जर्व किया जाता है फिफ्टींथ मार्च को। इसका थीम था इस बार का empowering consumer through clean energy transitions. Next, freedom shield is a joint military exercise between, तो फ्रीडम शील्ड जो है ये जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है between US and South Korea. Next, according to ministry of education which state has lowest literacy rate, तो लोएस्ट लिटरेसी रेट कहाँ की है? तो ये है बिहार की। तो देखिए according to census 2011 lowest literacy rate भी थी कहाँ की? बिहार की। और अभी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की रिपोर्ट के अनुसार भी ये बिहार ही है, ठीक है। Next, Aralam wild life sanctuary कहाँ पे है ये आपको बताना है, तो ये है केरला में। Next, Fringex is a military exercise, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, ठीक है, तो ये है France. Next, which company has released its A I chatbot Claude, तो देखिए ये क्लॉड है, ठीक है। तो ए आई चैटबॉट की यहाँ पे बात की जा रही है, तो ये किसका ए आई चैटबॉट है? तो ये है एंथ्रोपिक कंपनी का। Next, who has been appointed as chairperson of P F R D A, तो पी एफ आर डी ए के चेयरपर्सन कौन अपॉइंट हुए हैं? तो ये हुए हैं दीपक मोहंती। तो देखिए बात करते हैं पी एफ आर डी ए की, इसे स्टैब्लिश किया गया था 2003 में, हेडक्वार्टर है New Delhi. Next, national vaccination day is observed on, तो नेशनल वैक्सीनेशन डे ये ऑब्जर्व किया जाता है ऑन सिक्सटीन्थ मार्च को। Next, which country participated in joint exercise named bold Kurukshetra, तो बोल्ड कुरुक्षेत्र जो है ये जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है किसकी? इंडिया और सिंगापुर की। Next, Jio cinema signed whom as their brand ambassador, तो जियो सिनेमा के ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं सूर्य कुमार यादव। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि Surya Kumar Yadav is related to which game, तो आपको पता होना चाहिए ये क्रिकेट से एसोसिएटेड है। देखिए ये बहुत इजी क्वेश्चन है, बट फिर भी कुछ लोग नहीं जानते हैं इसे, ठीक है, जो क्रिकेट अगर जानते हैं वो जानते होंगे, तो इसलिए मैं आपको बता रही हूँ।
Next, Phool Dei is a festival celebrated in, तो फूल देई फेस्टिवल कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? ये सेलिब्रेट किया जाता है उत्तराखंड में। तो देखिए अभी ये वीडियो आपको थोड़ा फास्ट लग रहा होगा, अगर आपको monthly current affairs चाहिए, हर मंथ के Current Affairs, तो यहाँ पे जो आई बटन होता है मैं आपको वहाँ पे लिंक दे दूँगी सारे जनवरी से लेके अभी तक के monthly current affairs के, आप वहाँ से भी जाके पढ़ सकते हैं। और साथ में वीकली Current Affairs अगर आपके पास टाइम है तो आप वो भी कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको सेम वहीं पे मिल जाएगा। Next, who has become the fastest Indian to swim across Palk Strait. तो देखिए एक इंडियन जिन्होंने पाल्क स्ट्रेट, पाल्क स्ट्रेट कहाँ है? ये इंडिया और श्रीलंका की जो वाटर बॉर्डर है, ठीक है। तो अगर ये इंडिया है, है ना, और ये श्रीलंका है, तो ये जो बॉर्डर है, है ना, इसे हम कहते हैं पाल्क स्ट्रेट। तो इस पाल्क स्ट्रेट को स्विम करने वाले, है ना, फास्टेस्ट इंडियन बन गए हैं Sampann Ramesh. Next, Luxor has appointed whom as their brand ambassador. तो लक्सर कंपनी जो है, है ना, ये जो पेन होती है, उसके ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं Virat Kohli. Next, which airport has been ranked as best airport in South Asia fifth time. तो best airport in South Asia, ठीक है, यहाँ पे साउथ एशिया की बात की जा रही है, ये दिया गया है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट को। ये कहाँ पे है? ये है दिल्ली का एयरपोर्ट। और इसके अलावा वर्ल्ड में जो है सिंगापुर के चंगी एयरपोर्ट को दिया गया है ये award. Next, who has been conferred with governor of the year award. तो governor of the year award दिया गया है किसे? ये दिया गया है शक्तिकांत दास को। तो शक्तिकांत दास हैं कौन? ये हैं अभी rbi के प्रेजेंट गवर्नर, ठीक है। तो rbi reserve bank of India के प्रेजेंट गवर्नर हैं Shaktikanta Das. Next, who has been appointed as MD CEO of TCS. ठीक है, तो टीसीएस कंपनी के एमडी सीईओ कौन बनाए गए हैं? तो ये बना दिए गए हैं के Krithivasan. Next, Bipin Rawat, the man behind uniform is a book written by. तो ये जो बुक है ये किसने लिखी है? ये लिखी है रचना बिष्ट ने। Next, very important question for your exam, what is India's place in world happiness index. तो वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में इंडिया की रैंक है 126। और देखिए यहाँ पे टॉप किया है फिनलैंड ने, है ना, सेकंड आई है डेनमार्क और थर्ड आई है आइसलैंड। तो हम हैं 126 नंबर पे। Next, who has won the men's double title in tennis. तो men doubles title in tennis जीता है किसने? रोहन बोपन्ना और मैथ्यू एबडन दोनों ने। तो यहाँ पे हो जाएगा both. Next, who has conferred with Sangeet Kalanidhi award. तो संगीत कला निधि अवार्ड दिया गया है किन्हें? ये दिया गया है जयश्री को। तो ये कौन है? ये एक रिनाउंड कार्नेटिक वोकलिस्ट और म्यूजिशियन है।
Next, who has won the Saudi Arabian Grand Prix? Saudi Arabian Grand Prix ये किसने जीता है? ये जीता है सर्जियो पेरेज ने। तो देखिए अब ये जो है ग्रैंड प्रिक्स जो होते हैं आपको कंफ्यूजिंग लगते होंगे क्योंकि यही चार नाम हैं जो बहुत रिपीट होते हैं, ठीक है। इसके बाद कार्लोस सेंज, ये एक नाम आता है हर जगह पे। तो इस बार के जो ये हैं, देखिए यहाँ पे सऊदी अरेबियन बोला गया है, ठीक है। तो यहाँ पे एस है, तो यहाँ पे सर्जियो में भी एस है, तो आप इस तरीके से याद रखिए। मैं सिर्फ आपको ट्रिक बता रही हूँ याद रखने का। तो सऊदी अरेबियन जो है इसे किसने जीता है? ये सर्जियो पेरेज ने जीता है। Next, ISRO launched India's largest L V M three rocket with how many satellite? तो रिसेंटली ही इसरो ने एक L V M three rocket को लॉन्च किया था, तो उसको कितने सारे सैटेलाइट्स के साथ इन्होंने लॉन्च किया था? ये इन्होंने थर्टी सिक्स सैटेलाइट्स के साथ लॉन्च किया। तो ये क्या है? It is a three stage medium lift launch vehicle developed by ISRO. It is design to launch communication satellite into geostationary orbit. आपके लिए ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप सिर्फ ये नंबर को याद रखिए। Next, where will be Olympics 2024 held? तो ओलंपिक्स कहाँ पे होने वाला है? ये होने वाला है पेरिस में। Next, which state has topped global terrorism index? तो ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स ये किसने टॉप किया है? ये टैप टॉप किया है यहाँ पे अफगानिस्तान ने। तो इंडिया की यहाँ पे रैंक थी थर्टीन्थ, ठीक है। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में कितनी थी? 126, है ना। टेररिज्म में कितनी है? थर्टीन्थ, दोनों याद रखिएगा। और अफगानिस्तान की कैपिटल है काबुल। आई होप आपको वीडियो समझ में आ रहा है। नेक्स्ट देखिए, international day of happiness is celebrated on. तो इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस जो है ट्वेंटी मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। इसका थीम है be mindful, be grateful, be kind. Next, which country is going to become the first country in Asia to undergo governance diagnostic exercise by I M F? ये क्वेश्चन आप लीव कर दीजिए, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सिर्फ I am F जो है इसके बारे में आप याद रखिए। I am F जो है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है जिसे स्टैब्लिश किया गया था 1945 में। इसके बाद इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी, चीफ इकोनॉमिस्ट हैं पेरियर ओलिवियर और एमडी हैं क्रिस्टलिना जॉर्जिवा। ये सिर्फ आप अच्छे से याद रखिए। नेक्स्ट देखिए, who has been declared as C M J spirit of cricket award? तो C M J spirit of cricket award दिया गया है आसिफ शेख को। Next, international day of forest celebrated on, तो ये होता है ऑन ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च को। World water day is observed on, तो world water day very important for your exam, ये होता है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च। और इस बार की इसकी थीम थी एक्सेलरेटिंग चेंज, तो आपको ये वाला तो बहुत अच्छे से याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, world theatre day is observed on, तो थिएटर डे जो है ये ऑब्जर्व किया जाता है ट्वेंटी सेवेंथ मार्च को। इस बार का जो थीम था ये था theatre and a culture of peace. Next, which player has become the oldest ever goal scorer? तो ओल्डेस्ट एवर गोल स्कोरर बन गए हैं कौन?
Zlatan Ibrahimovic. Next, who has appointed as okay, who has been appointed in Order of Australia for distinguished service. ठीक है, तो ये अवार्ड दिया गया है, ठीक है, हाईएस्ट ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, फॉर डिस्टिंग्ड सर्विस ये दिया गया था रतन टाटा को। Next, Abel prize is given in the field of, तो एबल प्राइज जो है ये किस फील्ड में दिया जाता है? ये दिया जाता है in the field of maths. तो ये दिया गया है लुई कैफरेली को इस बार। Next, who becomes the most valuable celebrity for endorsement in 2022। ठीक है, तो वैल्यूएबल सेलिब्रिटी इन एंडोर्समेंट्स जो एड्स आती है ना, तो वहाँ पे मोस्ट वैल्यूड सेलिब्रिटी बन जाते हैं रणवीर सिंह। और सबसे पहले यहाँ पे विराट कोहली थे, बट उनकी जगह पे अब आ गए हैं रणवीर सिंह। ठीक है, next, Martyr Day is observed on, तो मार्टियर डे जो है ये ट्वेंटी थर्ड मार्च को ऑब्जर्व किया जाता है। Next, Ghode Jatra is a festival of horses celebrated in which country. यहाँ पे कंट्री पूछ रहा है आपसे, ठीक है, तो घोड़े जात्रा फेस्टिवल, ठीक है, ये कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? ये होता है in Nepal. Next, what is India's rank in passport index? Again very important question. Passport index में इंडिया की रैंक है 144। एक और होती है, ठीक है, हेनली पासपोर्ट इंडेक्स। तो आप बताइए हेनली पासपोर्ट इंडेक्स में हमारी रैंक क्या है? ये सिर्फ क्या है, पासपोर्ट इंडेक्स, वो है हेनली पासपोर्ट इंडेक्स। तो कमेंट करिएगा। नेक्स्ट देखिए, Konkan is a maritime exercise between India and, तो कोनकान जो है मैरीटाइम एक्सरसाइज है इंडिया और किसके बीच की, UK. Next, which state has become the first Indian state to achieve 100% railway electrification? तो 100% रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन हो गया है in the state Haryana. Next, War and Women is a book written by, तो वॉर एंड वुमेन बुक लिखा गया है किसके द्वारा? एम ए हासन के द्वारा। Next, who has been conferred with Assam's highest civilian award? Assam के हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड दिया गया है तेपे सेकिया को। ठीक है, बात करते हैं असम की। असम का कैपिटल है दिसपुर, सीएम है हिमंत बिश्व शर्मा, यहाँ का गवर्नर है गुलाब चंद कटरिया और यहाँ की ऑफिशियल एनिमल है Indian rhinoceros. Next, who has been appointed as M D C E O of B S E? तो बी एस ई के एम डी और सी ई ओ बन गए हैं कौन? तो ये हैं Sundararaman Ramamurthy. Next, who has been appointed as M D C E O of Indian Overseas Bank? तो इंडियन ओवरसीज़ बैंक के एम डी बन गए हैं Ajay Kumar Srivastava. Governance Day is celebrated on, तो गवर्नेंस डे जो है ये सेलिब्रेट किया जाता है on December twenty fifth. Next, who has been sworn as president of Brazil? तो प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट बन गए हैं ब्राज़ील के लूला डा सिल्वा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। बात करते हैं ब्राज़ील की, कैपिटल है ब्राज़ीलिया और करेंसी है रियाल।
Next, who has been appointed as chairman of railway board? Important question. Railway board के चेयरमैन बन गए हैं Anil Kumar Lahoti. Next, 108th Indian Science Congress to be held in, तो 108th Indian Science Congress होने वाला है नागपुर में। Next, Indian, uh, India's first under water metro will begin in, तो इंडिया का सबसे पहला अंडर वाटर मेट्रो, ठीक है, पानी के नीचे, यानी कि जब पानी है पानी के नीचे मेट्रो बनाया जाएगा, तो ये किया गया है इन कोलकाता, ठीक है। तो इसको बनाया जा रहा है अंडर हुगली रिवर, ठीक है। हुगली रिवर जो आप जानते हैं कोलकाता में फ्लो होती है, उसके नीचे बनाया जा रहा है ये मेट्रो को। Next, who has launched first 54 Starlink satellite into space, ये क्वेश्चन आप लीव कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, who has been appointed as Nepal's new prime minister, तो नेपाल के न्यू प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं Pushpa Dahal. Next, DRDO celebrated its sixty fifth foundation day on, तो DRDO ने अपना sixty fifth foundation day celebrate किया कब, तो ये किया इन्होंने फर्स्ट जनवरी 2023 को। तो इनको बन के टोटल 65 ईयर्स हो गए हैं। देखिए इसको स्टैब्लिश किया गया था 1958 में, हेडक्वार्टर है New Delhi. Next, who has become India's seventy eighth grand master, तो इंडिया के सेवेंटी एट्थ ग्रैंड मास्टर बन जाते हैं Kaustav Chatterjee. Next, ministry of railway has outlined 5 year plan to become carbon neutral by, तो रेलवे जो है कार्बन न्यूट्रल यानी ज़ीरो कार्बन यूज़ बनने जाने वाली है, कब तक, 2030 तक। Next, which state government has launched CM residential land right scheme, तो CM residential land right scheme जो है ये दिया गया है by Madhya Pradesh government. Next, which country becomes first country in Asia to launch hydrogen powered train, तो हाइड्रोजन पावर्ड ट्रेन बनाने वाली एशिया की पहली कंपनी बन जाती है, यानी कि कंट्री बन जाती है चाइना, और पूरे वर्ल्ड में बन जाती है Germany. Next, Siyom bridge was inaugurated in, तो सियोम ब्रिज को इनॉग्रेट किया गया था in Arunachal Pradesh. Next, who has become first women officer to get operationally deployed in Siachen, तो इसका आंसर हो जाएगा captain Shiva Chauhan. Next, Mopa airport Goa is renamed as, तो मोपा एयरपोर्ट जो है गोवा में इसको रीनेम किया गया है as Manohar international airport. Next, PM Modi to launch the world's longest cruise Ganga Vilas from Varanasi to, तो वर्ल्ड की जो लॉन्गेस्ट क्रूज है, ठीक है, ये है गंगा विलास, तो इसको वाराणसी से लेकर के डिब्रू तक, डिब्रूगढ़ तक के लिए इसे चलाया जाएगा।
Next, first ever national genome editing and training centre inaugurated in, तो national genome editing and training centre जो है ये इनॉग्रेट किया गया है मोहाली में। Next, a 120 feet tall statue of polo player inaugurated in, तो 120 feet tall statue of polo player ये इनॉग्रेट किया गया है इन मणिपुर। और देखिए यहाँ से एक और क्वेश्चन अराइज होता है कि पोलो ये जो गेम है, है ना, इसमें कितने प्लेयर्स होते हैं। ये लास्ट ईयर के ssc cgl के एग्जाम में भी आ चुका है। तो पोलो में होते हैं टोटल 4 प्लेयर्स, तो आपको याद रखना है। Next, world's first palm leaf manuscript museum, है ना, ये कहाँ पे बनाया गया है? ये बनाया गया है तिरुवनंतपुरम केरला में। Next, Emoinu Iratpa festival celebrated in, तो इमोइनु इरात्पा फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है मणिपुर में। Next, election commission has appointed whom as the Bihar state icon, तो बिहार के स्टेट आइकन इलेक्शन कमीशन ने सेलेक्ट किया है मैथिली ठाकुर को। Next, who of the following will host voice of the global south summit, तो voice of the global south summit इसको होस्ट करने वाला है हमारा कंट्री इंडिया। इस बार की इसकी थीम है unity of voice unity of purpose, ठीक है। Next, the 2023 men's F I H hockey world cup was hosted by, तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, F I H hockey world cup जो है, ठीक है, ये कहाँ पे हुआ है? देखिए ये हुआ है इन उड़ीसा। इसका मैस्कॉट था Ollie the olive ridley turtle. इसके बाद इसके विनर रहे थी जर्मनी और रनर अप रही थी बेल्जियम। तो आपको ये सब बहुत अच्छे से याद रखना है, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। Next, Gaan Ngai festival celebrated in, तो गान नगाई फेस्टिवल कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये भी मणिपुर में सेलिब्रेट किया जाता है। Next, ISRO ties up with which of the following for space tech startups, तो स्पेस टेक स्टार्टअप के लिए इसरो ने टाई अप किया है किसके साथ? तो ये इन्होंने किया है with Microsoft. Next, who has become India seventy ninth grand master, तो इंडिया के सेवेंटी नाइन्थ ग्रैंड मास्टर बन जाते हैं प्रनेश एम। तो हमने अभी बात की थी सेवेंटी नाइन्थ, है ना, और इससे पहले हमने बात की सेवेंटी एट्थ की, तो ये थे कौस्तव चटर्जी। तो आपको लास्ट 3 अच्छे से याद होने चाहिए। Next, who among the following becomes first women cricketer to get bronze statue at Sydney, Sydney cricket ground, तो सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में पहली वुमेन क्रिकेटर जिनकी एक ब्रॉन्ज स्टैचू बनाई गई, ये कौन है? तो ये हैं Belinda Clark. Next, which among the following city becomes first ever to host Formula E championship race, तो फार्मूला ई चैंपियनशिप रेस करवाने वाली पहली कन-, पहली सिटी इन इंडिया बन जाती है हैदराबाद।
Next, Ambedkar a life book written by, तो ये जो बुक है अंबेडकर अ लाइफ ये किसने लिखी है? ये लिखी है शशि थरूर ने। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, आ सकता है definitely. Next, India second largest cable eight lane Zuari bridge open at, तो जुआरी ब्रिज ये कहाँ पे है अगर आपसे पूछा जाए तो ये है in Goa. Next, India's first purple fest was organised in, तो इंडिया का सबसे पहला पर्पल फेस्ट जो है ये ऑर्गेनाइज किया गया था in Goa. Next, who has become new CEO of FSSAI, ठीक है, food safety and standards authority of India के न्यू सीईओ बन गए हैं कौन? जी Kamla Vardhan Rao. Very important question. Next, where has 700 feet wall of peace masterpiece of mural art inaugurated, ठीक है, तो वॉल ऑफ पीस ये कहाँ पे बनाया गया है, जो जिसकी हाइट कितनी है 700 फीट, ये बनाया गया है चेरपुल्लासेरी केरला में। Next, seventy fifth Indian army day is observed on, तो इंडियन आर्मी डे कब ऑब्जर्व किया जाता है ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है, तो ये होता है ऑन फिफ्टींथ जनवरी को। बात करते हैं इंडियन आर्मी की। आर्मी के चीफ जनरल हैं मनोज पांडे। इस्टेब्लिश किया गया है 1895 में, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली, और इसका मोटो है service before self. Next, who has won the award for best song and best foreign language film, तो ये दिया गया है राजमौली को, ठीक है। बेस्ट पिक्चर यहाँ पे मिली थी everything everywhere at all at once को। बेस्ट एक्टर मिला है ब्रेंडन फ्रेजर को, और बेस्ट एक्ट्रेस दिया गया था केट ब्लैंचेट को। Next, who has won the seventy first annual Miss Universe pageant, very important question. Seventy first Miss Universe pageant जीता है आर बोनी गैब्रियल ने। Next, Piyush Goyal launched dash portal for startup mentorship, ठीक है, तो जो स्टार्टअप्स होती हैं ना, जो स्मॉल बिजनेसेस जिन्होंने स्टार्टअप किया होता है, उनके लिए एक पोर्टल लॉन्च किया गया है बाय पीयूष गोयल, उसका नाम है मार्ग। मार्ग का फुल फॉर्म है mentorship advisory assistance resilience and growth. तो आपसे ये नहीं पूछा जाएगा, आपसे पूछा जाएगा मार्ग वर्ड में, ठीक है, जो एक स्कीम है बाय गवर्नमेंट, इसमें आर का मतलब क्या है, आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो इसलिए आपको पता होना चाहिए। Next, which district has become first constitution literate district, तो फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन लिटरेट डिस्ट्रिक्ट बन जाती है कोलम, केरला। नेक्स्ट है which union territory has become fully digital making all services digital, ठीक है, तो यूनियन टेरिटरी जिन्होंने अपना सारा जो गवर्नमेंट का सर्विसेज है उसको डिजिटल कर दिया है, ये बन जाती है जम्मू कश्मीर। तो यहाँ पे हम यूनियन टेरिटरी की बात कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, which movie has screened at S C O film festival organised by S C O council.
तो एससीओ काउंसिल के द्वारा कौन सी मूवी यहाँ पे फिल्म फेस्टिवल में लगाई गई थी? तो ये लगाई थी तुलसीदास जूनियर। नेक्स्ट है India and Egypt fully digit, okay ये थोड़ा क्वेश्चन रॉन्ग हो गया है यहाँ पे। देखिए यहाँ पे आपसे क्वेश्चन है कि इंडिया और इजिप्ट का मिलिट्री एक्सरसाइज का नाम क्या है, तो यहाँ पे देखिए आप इसको हटा दीजिए, ठीक है। मिलिट्री एक्सरसाइज क्या है? तो ये है cyclone one. Next, which country has been invited as guest country at G twenty summit? तो जी ट्वेंटी बहुत चर्चे में था इस ईयर, तो जी ट्वेंटी को हम, हमारी कंट्री इंडिया ने ही होस्ट किया था। तो इसके जो गेस्ट कंट्री थी, ठीक है, हर बार एक गेस्ट कंट्री को बुलाया जाता है, तो ये थी इस बार इजिप्ट। नेक्स्ट है Varuna naval exercise in Indian Ocean between India and, तो वरुणा नेवल एक्सरसाइज किसके बीच की एक्सरसाइज है आपको ये बता, तो ये है between India and France. Next देखिए माघी मेला फेस्टिवल हेल्ड इन, तो माघी मेला फेस्टिवल जो है ये ऑर्गेनाइज किया जाता है in Punjab. Next, which cricketer has become fastest Indian and joint second fastest ever to score thousand ODI runs? तो ये बन गए हैं Shubman Gill. Next, India's first school of logistic waterways and communication launched in, तो ये लॉन्च किया गया है in Agartala, Tripura. Next, union government included which plant in the list of protected plant? तो इनमें से किसको प्रोटेक्टेड प्लांट में डाल दिया गया है? ये है Neela Kurinji. Next, IIT Madras incubated firm Jan K operations private limited has launched India's indigenous mobile operating system named, तो इंडिया की एक op-, अपनी ऑपरेटिंग सिस्टम लॉन्च की गई है बाय आईआईटी मद्रास, ठीक है, इसका नाम है भार OS. Next, Vigyanika science literature festival organised in, तो ये ऑर्गेनाइज किया गया है in Bhopal, Madhya Pradesh. Next, rare orange bat is spotted in which national park? तो ये rare variety of orange bat spot किया गया था in Kanger valley national park, जो कि सिचुएटेड है in Chhattisgarh. Next, which state is going to host Saras fair? तो सरस फेयर ऑर्गेनाइज किया गया था बाई जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट है पराक्रम दिवस यानी कि वेलर डे, ये सेलिब्रेट किया जाता है on the birth anniversary of Subhash Chandra Bose. ये कब होता है? तो ये होता है on January twenty third. Who is the ambassador of India to Nepal? तो इंडिया टू नेपाल के एम्बेसडर बन गए हैं कौन? Naveen Srivastava. Next, India's deepest metro station is built at, तो इंडिया का डीपेस्ट मेट्रो स्टेशन जो है ये बिल्ड किया गया है in Pune. Next, international education day celebrated on, तो इंटरनेशनल एजुकेशन डे होता है ऑन ट्वेंटी फोर्थ जैन और इसी दिन सेलिब्रेट किया जाता है national girl child day. Next है S C O film festival held in, तो ये कहाँ पे हेल्ड किया गया था? ये हुआ था इन मुंबई।
Next, which airport won the best sustainable greenfield airport award? तो ये दिया गया है to Manohar international airport Goa. Next है, which state targets to become the first state to be green energy state by 2025? तो 2025 तक ग्रीन एनर्जी बन जाने वाली स्टेट हो जाएगी कौन सी? Himachal Pradesh. Next, who has been appointed as chairman of Amul? तो अमूल के चेयरमैन बन गए हैं Shamal Bhai Patel. Next, North India's largest floating solar power plant inaugurated in, तो इसको इनॉग्रेट किया गया है इन चंडीगढ़। नेक्स्ट है, which state will host A I F F 2023? तो ए I F का फुल फॉर्म यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको होस्ट करने वाली है Kerala. Next, India's first nasal vaccine against COVID nineteen made by, तो ये इनकोवैक, ठीक है, नेज़ल वैक्सीन है अगेंस्ट कोविड, ये बनाया गया है भाई Bharat Biotech. Which cricketer has been named ICC men's test cricketer of the award? ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, लीव कर दीजिए। नेक्स्ट देखिए, which Indian cricketer became number 1 bowler in ODI cricket? तो ओडीआई क्रिकेट में नंबर 1 बॉलर बन जाते हैं Mohammed Siraj. Which cricketer became ICC men cricketer of the year? ठीक है, तो इंडियन क्रिकेटर की बात की जा रही है, ठीक है, तो ये बन गए हैं सूर्य कुमार यादव। नेक्स्ट है, which railway station has been awarded green railway certificate? तो ग्रीन रेलवे सर्टिफिकेट दिया गया है विशाखापट्टनम रेलवे स्टेशन को। नेक्स्ट है, Veer Guardian is a military exercise between, Veer Guardian जो है मिलिट्री एक्सरसाइज है between India and Japan. Next है, UNESCO designate Odesa a world heritage in danger located in which country? तो ओडेसा, ठीक है, ये कहाँ पे है? ये है इन यूक्रेन, जिसको अभी डेंजर लिस्ट में डाला गया है। नेक्स्ट है, India's first mission to the sun will be launched by ISRO in June July. ठीक है, इंडिया का पहला मिशन टू सन, इसका नाम क्या है इस मिशन का? इसका नाम है आदित्य एल वन। नेक्स्ट है, annual orange festival is celebrated in, तो एनुअल ऑरेंज फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है नागालैंड में। Which country has won women under 19 cricket world cup? तो women under 19 cricket world cup किसने जीता है? ये जीता है इंडिया ने। Which bowler became highest wicket taker in T twenty? तो ये बन जाते हैं Yuzvendra Chahal. Mughal garden in New Delhi is renamed as, तो मुगल गार्डन का रीनेम का कर दिया गया है, ये है अमृत उद्यान। नेक्स्ट है, who has been signed as brand ambassador of Puma India? तो पूमा इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर बन गई हैं Harmanpreet Kaur. Next, which country is named as the partner of India in bio Asia 2023? तो बायो एशिया की पार्टनर बन जाती है इंडिया में यूनाइटेड किंगडम। इसकी थीम थी advancing for one, shape the next generation of humanised health care.
नेक्स्ट है which country has won F I H world cup. ठीक है, तो हमने जो एफ आई एच हॉकी की बात की थी, जहाँ पे कौन था, कहाँ पे होस्ट किया गया था, ये, ये, ये होस्ट किया गया था इन उड़ीसा। ठीक है, इसे किसने जीता था? ये जीता था जर्मनी ने। ये ऑप्शन यहाँ पे गलत है, इसका आंसर जर्मनी होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, तो ये थोड़ा रिपब्लिक डे के बारे में है, आप जस्ट एक बार रीड कर लीजिएगा इसको। देखिए next, which edition of Khelo India youth game has begun in Madhya Pradesh. तो खेलो इंडिया यूथ गेम का कौन सा एडिशन खेला गया था? तो ये था इसका फिफ्थ एडिशन, इसकी विनर रही थी महाराष्ट्र। नेक्स्ट है, which of the following has been sketched as brand ambassador of National Mineral Development Corporation. तो नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की ब्रांड एम्बेसडर बन गई हैं निखत जरीन। नेक्स्ट है, who has won the men single match in Australian Open. तो ये जीता है किसने? ये जीता है नोवाक जोकोविक ने। इन्होंने ग्रैंड स्लैम भी जीता था। ठीक है, next, who has become new vice chief of Indian Air Force. तो वाइस चीफ बन गए हैं इंडियन एयरफोर्स के एपी सिंह। नेक्स्ट है, who has been selected as brand ambassador of Arunachal Pradesh. तो अरुणाचल प्रदेश के ब्रांड एम्बेसडर बन जाते हैं Sanjay Dutt. Next, according to IMF which country will remain fastest growing major economy. तो ये रह जाएगी इंडिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, joint military exercise name Trishakti Prahar between air force and C A P F and. तो त्रिशक्ति प्रहार जो है एक मिलिट्री एक्सरसाइज है बिटवीन इंडियन आर्मी, ठीक है, एयरफोर्स और C A P F. Next, poverty of political economy, ये बुक किसने लिखी है? ये लिखी है मेघनाथ देसाई ने। Next, world wetland day celebrated on. तो वेटलैंड डे होता है सेकेंड February को। इसकी थीम थी it's time for wetland restoration. अगला क्वेश्चन देखिए, which place in Ladakh has become first biodiversity heritage site. तो फर्स्ट बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट बन जाती है याया so. World cancer day is marked on. तो वर्ल्ड कैंसर डे होता है ऑन February फोर्थ। इसकी थीम आप देख सकते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट, ये हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है, ठीक है, हेलीकॉप्टर जो तुमकुरु कर्नाटका में बनवाया गया है फैक्ट्री, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, who has become the only living Indian to win Grammy thrice. तो ऐसे इंडियन जिन्होंने ग्रामी अवार्ड्स को थ्राइस जीता है, ये बन जाते हैं रिकी केज। तो ये ग्रामी अवार्ड्स के बारे में कुछ यहाँ पे डिटेल दिया गया है, जस्ट आप एक बार रीड कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, who is going to host sixth Shanghai Cooperation Organisation Supreme Audit Institution meeting. तो ये जो है होस्ट करने वाले हैं हमारे सीएजी।
Next, Kala Ghoda art festival begin in, तो काला घोड़ा आर्ट फेस्टिवल होता है महाराष्ट्र में। International day of zero tolerance for female genital mutilation observed on, तो ये ऑब्जर्व किया जाता है सिक्स February को। इसका थीम था partnership with men and boys to transform social and gender norms. Next है Khelo India winter games held in, तो खेलो इंडिया विंटर गेम्स जो है ये हेल्ड किया गया था जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट है north east first compressed biogas plant और इनॉग्रेटेड इन, तो कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट को इनॉग्रेट किया गया है असम में। Sri Lanka celebrated its dash Independence Day, तो श्रीलंका ने अपना सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे यहाँ पे सेलिब्रेट किया है। तो देखिए ये कुछ यहाँ पे श्रीलंका के बारे में दिया गया है, तो मैं आपको डिटेल नहीं बता सकती क्योंकि ये वीडियो ऑलरेडी लेंथी हो जाएगी इसलिए, ठीक है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। नेक्स्ट देखिए, what was the magnitude of devastating earthquake in Turkey and Syria, ठीक है, तो रिसेंटली जो अर्थक्वेक आया था उसमें उसकी मैग्नीट्यूड कितनी थी आपको ये बताना है, तो ये थी 7.8, ठीक है। तो टर्की की बात करते हैं, कैपिटल है अंकारा, करेंसी है लीरा। नेक्स्ट है who has been awarded with Mathrubhumi book of the year award, तो ये दिया गया है किसे, पेगी मोहन को। Indian railway launches dash for online food delivery in trains, तो इंडियन रेलवे ने लॉन्च किया है एक app for online food delivery, Zoop app, ठीक है। नेक्स्ट है rbi इंक्रीजेज रिपोर्ट, रिपोर्ट नहीं है ये, ये है रेपो रेट, ठीक है। तो रेपो रेट rbi ने इंक्रीज़ किया है by how many basis points, तो इन्होंने इंक्रीज़ किया है बाई 25 बेसिस, बेसिस पॉइंट्स। तो इसी बीच में गोल्डन बुक्स अवार्ड भी आया था, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, आप एक बार जस्ट रीड कर लीजिए। इसको मैं फिर से एक बुक का अलग से वीडियो बना के वहाँ पे आपको मैं एक्सप्लेन कर दूँगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, which planet has most known moons, तो किस प्लैनेट के पास सबसे ज़्यादा मून्स हैं, तो ये है जुपिटर। नेक्स्ट है which of the following is world's first living heritage university, तो वर्ल्ड की पहली लिविंग हेरिटेज यूनिवर्सिटी बन जाती है विश्व भारती। नेक्स्ट है victory city book released by, तो ये लिखा गया है बाई सलमान रुश्दी। नेक्स्ट है Puduman Penn is a scheme of which state, तो ये है scheme of Tamil Nadu state. ISRO NASA में dash satellite to launch to provide information about earth's crust and ice sheets, तो इन इसरो और नासा ने मिलके क्या बनाया है, निसार सैटेलाइट, ठीक है। तो थोड़ा नासा के बारे में यहाँ पे डिटेल से पढ़िएगा आप। नेक्स्ट है आत्मा लाइफ टाइम अवार्ड किसे दिया गया है, के दिया गया है के एम मामेम को, जो कि एम आर एफ लिमिटेड के एम डी हैं। नेक्स्ट है for the first time in India lithium deposits were found in Jammu Kashmir of around how many million ton, तो यहाँ पे ये मिला है 5.9 मिलियन टन्स।
नेक्स्ट है World Pulses Day celebrated on, तो ये है February टेंथ को। इसकी थीम थी pulses for sustainable future. Next है Indian Air Force to participate in exercise Desert Flag two in which country. तो ये जो डेजर्ट फ्लैग एक्सरसाइज है ये इंडिया और यूएई के बीच में होता है। नेक्स्ट है ICC T twenty women world cup held in, तो ये कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था साउथ अफ्रीका में। विनर रही थी ऑस्ट्रेलिया और रनर अप रही थी ऑस्ट्रेलिया। हमने इसे ऑलरेडी पढ़ लिया है। नेक्स्ट है which state has got loan of 130 million dollar from ADB to promote horticulture. तो ये लोन दिया गया है हिमाचल प्रदेश को by Asian Development Bank. Next है which cricketer became first captain to score century in all formats of cricket. तो हर फॉर्मेट की क्रिकेट में इन्होंने सेंचुरी मारी है, ये है रोहित शर्मा। ये क्वेश्चन ऑलरेडी drdo के एग्जाम में पूछा गया है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट है National Women Day is celebrated on, तो नेशनल वुमेन डे जो है थर्टीन फेब को सेलिब्रेट किया जाता है। Who won the first ever Formula E race, तो first ever Formula E race जो है ये जीता है जी जीन एरिक वर्गनी ने। PM inaugurated fourteen edition of Aero India in, तो fourteen edition of Aero India जो है ये हुआ था बेंगलुरु में। Ministry of Science and Technology Jitendra Singh inaugurated International Biotech Conclave in, ठीक है, तो ये जितेंद्र सिंह जो है Minister of Science and Technology हैं, इन्होंने इंटरनेशनल बायोटेक कॉन्क्लेव है ना ये करवाया है कहाँ पे? इम्फाल मणिपुर में। Who secures the highest bid of 3.4 crore in women premier league, ठीक है, तो वुमेन प्रीमियर लीग में हाईएस्ट बिड दी गई है किसकी? स्मृति मंधाना की। नेक्स्ट है who won the Khelo India Youth Game, तो खेलो इंडिया यूथ गेम जो है जीता है महाराष्ट्र ने, ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया है ये। नेक्स्ट है who won the football world cup, तो फुटबॉल वर्ल्ड कप जीता है किसने? मैड्रिड ने। नेक्स्ट है who has been awarded Felix Houphouet Boigny UNESCO Peace Prize, ये गया है किसे? एंजेला मेर्कल को। Who has been elected as new president of Bangladesh, तो बांग्लादेश के न्यू प्रेसिडेंट बन जाते हैं Mohammad Shahabuddin. IAF contingent to participate in exercise Cobra Warrior to be held in, तो ये कहाँ पे होने वाला है कोबरा वॉरियर एक्सरसाइज? ये होने वाला है यूके में। Shinkula tunnel will be constructed to provide connectivity between, तो शिंकुला टनल जो है ये बनवाने वाला है कहाँ पे? ये बनने वाला है इन हिमाचल एंड लद्दाख के बीच में, और ये जो है कनेक्ट करेगा इन दोनों को। नेक्स्ट है Tarkash is a military exercise between, तो ये जो मिलिट्री एक्सरसाइज है ये बिटवीन इंडिया एंड श्रीलंका है। नेक्स्ट है Shivamogga airport is inaugurated is located in which state, ठीक है, तो शिवमोगा एयरपोर्ट जो है ये लोकेटेड है इन कर्नाटका।
Which instalment of Kisan Samman Yojana has been released in by PM? तो किसान सम्मान योजना की थर्टीन्थ इंस्टॉलमेंट अभी दी गई है। Global tech summit to be held in, तो ग्लोबल टेक समिट कहाँ पे होने वाला है? तो ये होने वाला है विशाखापट्टनम में। नेक्स्ट है who has been awarded with FIFA football player award, तो ये दिया गया है लियोनल मेसी को। नेक्स्ट है India to set up first waste to hydrogen plant in, तो first waste to hydrogen plant कहाँ पे बनने वाला है? ये बनने वाला है पुणे में। नेक्स्ट है विच सिटी और UT is going to host its first frozen lake marathon, तो फर्स्ट फ्रोजन लेक मैराथन जो है ये करवाया गया है in Ladakh. India's first marina boat basin offering dockage to be built at, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इसे छोड़ दीजिए। Next, who has been appointed as CEO of YouTube, तो यूट्यूब के सीईओ बन गए हैं कौन? Neal Mohan. Next, Dharma Guardian is a military exercise between, तो धर्मा गार्जियन मिलिट्री एक्सरसाइज है between India and Japan. Next है in which state robotic elephant performing ritual duties is introduce, ठीक है, तो एलिफेंट जो है रोबोटिक एलिफेंट यूज़ किया जाएगा टू परफॉर्म रिचुअल्स, ये किया गया है in Kerala. U I D A I has launched A I chatbot, तो इसका नाम क्या है चैटबोट का? ये है Mitra. What is India's rank in global labour resilience index, तो ग्लोबल लेबर रेसिलियंस इंडेक्स में इंडिया की रैंक है सिक्सटी फिफ्थ। नेक्स्ट है who has been appointed as new CEO of NITI Aayog, तो नीति आयोग के न्यू सीईओ बन गए हैं B V R Subrahmanyam. Who has become chief director of World Bank, तो वर्ल्ड बैंक के चीफ डायरेक्टर बन गए हैं परमेश्वरन अय्यर। नेक्स्ट है which cricketer breaks world record of hitting most sixes in test, तो ये बन जाते हैं बेन स्टोक्स। नेक्स्ट है dust link is a training exercise between India and, तो डस्ट लिंक जो है ये एक ट्रेनिंग एक्सरसाइज है between India and Uzbekistan. Eighteenth world security congress to be held in, तो ये होने वाला है इन जयपुर। नेक्स्ट है Shiv Srishti theme park inaugurated in, तो ये इनॉग्रेट किया गया है पुणे में। Hwasong 15 is a intercontinental ballistic missile developed by, तो ये हुआसोंग 15 जो है ये डेवलप किया गया है बाय नॉर्थ कोरिया। नेक्स्ट है central water commission sign MOU with dash to set up international centre for excellence, तो ये कौन करने वाला है? Central water commission with IIT Roorkee. Next, Mosi two is a joint naval exercise between South Africa and, तो ये है रशिया और चाइना के साथ साउथ अफ्रीका की नेवल एक्सरसाइज। नेक्स्ट है who became UNICEF national ambassador of child right, तो ये बन जाते हैं Ayushmann Khurrana.
Who won Ranji Trophy title 2023? तो रणजी ट्रॉफी जीता है किसने? ये जीता है सौराष्ट्र ने। First nuclear plant to be built in, तो फर्स्ट न्यूक्लियर प्लांट कहाँ पे बनने वाला है? ये बनने वाला है हरियाणा में। नेक्स्ट है who won the best actress award in Dada Saheb Phalke award? तो दादा साहेब फाल्के अवार्ड में बेस्ट एक्ट्रेस जीता है आलिया भट्ट ने। Who is PM of Italy? तो इटली की पीएम है Giorgia Meloni. Next question, Khajuraho dance festival organised in, तो खजुराहो डांस फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया गया है मध्य प्रदेश में। World day of social justice observed on, तो ये ऑब्जर्व किया जाता है फेब ट्वेंटी को। Who won the best actress at BAFTA awards? तो ये जीता है केट ब्लैंचेट ने। Who won Argentina open title? तो अर्जेंटीना ओपन टाइटल किसने जीता है? ये जीता है राफेल नडाल ने। ओ ओके ओके, ये जीता है किसने? कार्लोस अल्कराज ने, ठीक है, सॉरी थोड़ा गलती हो गया। नेक्स्ट है which high court becomes the first to publish judgement in regional language? तो ये बन जाती है Kerala high court. Who wrote the book Modi shaping a global order in flux? तो ये बन जाती है कौन, किसने लिखा है ये बुक को? जेपी नड्डा ने। नेक्स्ट है who has been awarded international mother language award? तो ये जीता है किसने? महेंद्र मिश्रा ने। Who has been appointed as drug controller general of India? तो drug controller general of India बन गए हैं Rajeev Raghuvanshi. Where is I two U two business forum held? तो ये I two U two business forum हुआ था अबू धाबी में। National horticulture festival to be held in, तो नेशनल हॉर्टिकल्चर फेस्टिवल होने वाला है बेंगलुरु में। बारिसु कन्नड़ा दिम दिवा फेस्टिवल कहाँ पे होता है? ये होता है इन दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is India's rank in world press freedom index? तो ये है 161। तो देखिए थोड़ी वीडियो लेंदी हो रही है तो हम सारे क्वेश्चंस को नहीं करते हैं, सिर्फ आप एक बार जस्ट देखते जाइए, हम ब्रीफ में पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो देखिए लेपे बुक प्राइज़ किसे दिया गया है? ये दिया गया है मारिया स्टेपानोवा को। नेक्स्ट है प्रेस फ्रीडम डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? ये होता है ऑन थर्ड मई। नेक्स्ट है किसे मोस्ट इनोवेटिव स्टेट का रैंक दिया गया है? ये दिया गया है कर्नाटका को। नेक्स्ट है प्रेसिडेंट कौन बन गए हैं वर्ल्ड बैंक के? तो वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट बन गए हैं अजय बंगा। नेक्स्ट है गीगा चैट, एक चैट जीपीटी है, ये किसने रिलीज़ किया है? ये रिलीज़ किया है रशिया ने।
Next, who has won Doha Diamond League? तो दोहा डायमंड लीग जीता है नीरज चोपड़ा ने। My life as a comrade ये बुक किसने लिखी है? ये लिखा है, लिखी है के के शैलजा ने। एक न्यू बॉर्डर बनाया गया है बिटवीन इंडिया एंड बांग्लादेश, उसका नाम क्या रखा गया है? उसका नाम रखा गया है heart. Next, who has won Miami F one Grand Prix? तो ये जीता है मैक्स वर्स्टैपन ने। पुलित्जर प्राइज़ किसने जीता है? तो ये जीता है वन एंड टू किसने? डेविड कॉपरफील्ड और हरनाज दियाज ने। एशियन समिट की होस्ट कौन कंट्री है ये आपको बताना है, तो ये होस्ट किया जा रहा है इन इंडोनेशिया। नेक्स्ट है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, देखिए which Indian actress has become first Indian global ambassador. ठीक है, तो इंडिया से कौन बन गई हैं ब्रांड एम्बेसडर ऑफ गुची? तो ये बन गई हैं आलिया भट्ट। नेक्स्ट है new CEO of T Twitter कौन बन गई हैं? ये बन गई हैं Linda Yaccarino. My life in a design ये बुक किसने लिखी है? ये लिखी है गौरी खान ने। Who has become new chief minister of Karnataka? तो ये बन गए हैं सिद्धरामैया। तो यूनियन लॉ मिनिस्टर कौन बन गए हैं हमारे नए? तो ये बन गए हैं अर्जुन राम मेघवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रांस का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है एन चंद्रशेखरन को। द गोल्डन ईयर्स ये बुक किसने लिखी है? तो ये बुक लिखी है रस्किन बॉन्ड ने। नेक्स्ट है Al Mohed Al Hindi is a naval exercise between India and, तो इंडिया और किसकी नेवल एक्सरसाइज है ये? सऊदी अरेबिया की। नेक्स्ट है क्वाड लीडर समिट होने वाला है, तो इसकी होस्ट कंट्री कौन सी है? तो ये होस्ट किया जाने वाला है इन इंडिया। नेक्स्ट है इंडिया की rank in Hanke's annual misery index, तो ये है इंडिया की रैंक यहाँ पे 103। इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है जॉर्जी गॉस्पोडिनोव को। तो त्रिपुरा के ब्रांड एम्बेसडर कौन बन गए हैं इन टूरिज्म? तो ये बन गए हैं सौरव गांगुली। भोतो जात्रा फेस्टिवल ये कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? ये सेलिब्रेट किया जाता है नेपाल में। नेक्स्ट है सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। नेक्स्ट है मोनाको ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता है? ये जीता है मैक्स वर्स्टैपन ने। 57 ज्ञानपीठ अवार्ड किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है दामोदर माउजो को।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जी सेवन समिट कहाँ पे हेल्ड किया गया? जी सेवन समिट हेल्ड किया गया है in Japan. Next question, who has become new vice chief of air force? तो vice chief of air force बन गए हैं आशुतोष दीक्षित। तो जो क्वेश्चन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है मैं उसको छोड़ दे रही हूँ, सिर्फ आपको इंपॉर्टेंट बता रही हूँ, बाकी आप ऐसे पढ़ लीजिएगा। देखिए वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया की रैंक क्या है, तो ये है 161। ठीक है, तो इंडिया की फर्स्ट रोड टनल बनी जा रही है इन अंडर सी। ठीक है, तो अंडर सी बनाई जा रही है in Mumbai. Khelo India university game कहाँ पे स्टार्ट किया गया है? तो ये स्टार्ट किया गया है इन उत्तर प्रदेश। तो Laureus sports man of the year award किसे दिया गया है? ये दिया गया है लियोनेल मेसी को। तो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस के मिनिस्टर बन गए हैं Kiren Rijiju. English Premier League, ठीक है, ये किसने जीता है? ये एक फुटबॉल टूर्नामेंट है, ये जीता है मैनचेस्टर सिटी एफसी ने। ठीक है, उसके बाद है डिजिटल साइंस पार्क। ठीक है, एक नया डिजिटल साइंस पार्क बनाया गया है, कहाँ पे ये बनाया जाएगा इन फ्यूचर? ये बनाया जाएगा इन तिरुवनंतपुरम। नेक्स्ट है new tennis ambassador of Star Sports बन गई हैं Sania Mirza. First state to bring digital health card for children बन जाते हैं कौन सी स्टेट? ये बन जाती है उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है समुद्र शक्ति एक नेवल एक्सरसाइज है बिटवीन इंडिया एंड, तो इंडिया और इंडियन ओशिया के बीच में ये एक मिलिट्री एक्सरसाइज है। नेक्स्ट है मोनलान चेमो फेस्टिवल कहाँ पे सेलिब्रेट किया गया? तो ये होता है in Ladakh. In which stadium final match of IPL 2023 be played? ठीक है, तो आईपीएल का फाइनल मैच कहाँ पे खेला गया था? तो ये खेला गया था इन नरेंद्र मोदी स्टेडियम। नेक्स्ट है who has won the IPL title? तो ये जीता है चेन्नई सुपर किंग्स ने। नेक्स्ट है who has become first wicket keeper to reach 200 dismissals? तो ये जीत गए हैं किसने? एम एस धोनी ने। तो highest wicket taker in history of IPL बन गए हैं युजवेंद्र चहल। तो first meeting of governing board of BIMSTEC कहाँ पे होने वाला है? ये होने वाला है बेंगलुरु में। rbi का फाउंडेशन डे होता है ऑन अप्रैल फर्स्ट। ठीक है, नाटो की थर्टी फर्स्ट मेंबर है ना, न्यू मेंबर ऐड की गई है नाटो में, तो ये है फिनलैंड। नेक्स्ट है इंडिया की रैंक इन पासपोर्ट इंडेक्स हो जाती है 144।
ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स जीता है किसने? ये जीता है मैक्स वर्स्टैपन ने। Next question, who has been awarded as best actor leading role in sixty eighth Filmfare award? ठीक है, तो सिक्सटी एट्थ फिल्म फेयर अवार्ड में लीडिंग एक्टर का जो अवार्ड है ये दिया गया है राजकुमार राव को। तो चलिए, ये था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन हैं आपके लिए, आपको इसका आंसर देना है। तो बार्सिलोना टाइटल किसने जीना, जीता है आपको ये बताना है। कोप इंडिया ये किसके बीच की एक्सरसाइज है ये आपको बताना है। नेक्स्ट है मन Madurai received G I tag of which state, ये आपको बताना है। इसके बाद दोहा डायमंड लीग ये किसने जीता है ये क्वेश्चन आपको बताना है। इसके बाद है आपका क्वेश्चन, वर्ल्ड बैंक के न्यू प्रेसिडेंट कौन बन गए हैं। तो ये थे हमारे सारे क्वेश्चंस। तो मैंने ट्राई किया कि जितना शॉर्ट हो वीडियो उतना करूँ, ठीक है, क्योंकि top 400 क्वेश्चंस इतना इजी नहीं है, मतलब वन आवर में कंप्लीट करना। तो आप पूरे वीडियो को अच्छे से देख लीजिए। कुछ क्वेश्चंस को मैंने स्किप किया था क्योंकि बहुत ज़्यादा लेंदी हो रहा था वीडियो, उनको आप एक बार जस्ट पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो ये था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया है। तो अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा और इन वीडियोस को लाइक करिएगा। और अगर आपकी इनमें कोई भी क्वेरी है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं आपको डेफिनेटली आंसर दूंगी। Thank you, have a nice day.